नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आज का वीडियो आपका जो है क्वेश्चन और आंसर का रहेगा, यानी आपके सवाल मेरे जवाब। कितना संतुष्ट होते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो भी, नहीं अच्छा लगा तो भी, ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए, जो आपने पूछा है मैं उसके जवाब देता हूं। तो पहला है ITR से रिलेटेड कि साहब ITR कब तक देना है और क्या कंपलसरी है देना। बिल्कुल ITR भरना मतलब, तो देखिए ये आपकी जो लास्ट डेट है वो है 31 जुलाई, लेकिन 31 जुलाई लास्ट डेट जरूर है। आपको जो है डाटा देना है अपना 31 मार्च तक का, यानी 31 मार्च 2023 तक का ही डाटा देना है। उससे आगे जो महीने हो गए आपका अप्रैल मई जून जुलाई, ये मई जून तक का, यहां तक का कोई डाटा आपको देना नहीं है। यानी आपको जो डाटा देना है वो देना है 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023, ये पूरी साल हो गई आपकी, फाइनेंशियल ईयर हम इसको बोलते हैं, ठीक है। तो आपको ये केवल एक साल का डाटा देना है। अब इस दरमियान आपको चाहे 1 रुपए का प्रॉफिट हुआ है, चाहे आपको 10 लाख का प्रॉफिट हुआ है, आपको 30% देना ही है। सरकार ने crypto पर किसी तरह की कहीं भी कोई छूट नहीं दे रखी है, आप किसी भी स्लैब में नहीं आते हैं, आपको 30% देना ही है, चाहे आपका प्रॉफिट 1 रुपए का है, यानी 1 रुपए में से 30 पैसे आपको सरकार को देने ही देने हैं। TDS आपका रिफंडेबल होता है, तो जितना TDS आपका इस साल में कटा होगा, यानी कहां से कहां तक, 1 अप्रैल 2022 से लेकर और 31 मार्च 2023 तक, इस पूरे साल में जितना TDS आपका कटा है वो सारा का सारा रिफंड हो जाएगा जब आप ITR file करेंगे तब। तो मुझे लगता है अब इतने में ही आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। TAX आपको देना ही है। अब ऐसा नहीं है कि आपने कुल 100 रुपये ही प्रॉफिट लिया है तो आपको TAX नहीं देना है, बिल्कुल सारा आपको देना है। या कोई आपको जैसे नॉर्मली TAX में आपको रिबेट मिलती है, आप किसी न किसी स्लैब में आते हैं, crypto किसी स्लैब में नहीं आता है, या एक ही स्लैब है 30% TAX. तो आपको चाहे आप 1 रुपए का प्रॉफिट हुआ है चाहे 10 लाख का हुआ है, आपको 30% मतलब देना देना है, ठीक है। तो ये हो गया क्लियर। और 31 जुलाई आपकी लास्ट डेट है, तो और उसके लिए देखिए आपको कहीं ना कहीं किसी न किसी सीए का जो है थोड़ा सा हेल्प देखिए लेना ही पड़ेगा। आप अपनी तरफ से सारी चीज़ें नहीं कर सकते हैं। डाटा आपको सारा का सारा देखिए एक्सचेंजों के ट्रांजैक्शन हिस्ट्री से पूरा मिल जाएगा। आप ये कहोगे डाटा कहाँ से आएगा, तो आप जिस भी एक्सचेंज को यूज़ करते हैं वहाँ से पूरी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री निकालिए, टोटल आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब आते हैं binance पर कि binance पर जो आजकल जैसे P2P scam चल रहा है, बहुत मुश्किल हो रही है कि binance पर USDT कैसे लेके जाएं। तो देखिए और कोई चारा नहीं है, केवल एक रास्ता और बचता है अगर आप P2P नहीं करना चाहते तो वो रास्ता है आपका एक्सचेंज टू एक्सचेंज। यानी अगर आप किसी इंडियन एक्सचेंज को यूज करते हैं और अगर वो एक्सचेंज crypto ट्रांसफर करने की फैसिलिटी देता है तो आप crypto टू crypto ट्रांसफर कीजिए। अब मान लीजिए आपने यहाँ कॉइन DCX पे आपने मान लीजिए शिबा इनु ले लिया, ठीक है, यहाँ तो आप भाई INR deposit कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो आप एक्सचेंज कोई भी करते हैं, मैं केवल एक फॉर एग्जांपल बता रहा हूं। और शिबा इनु टू शिबा इनु आप ट्रांसफर कर लो सीधा binance पर, यानी शिबा इनु यहां से ले जाके सीधा binance पर ट्रांसफर कर लो और वहां पर अपना शिबा इनु बेच के USDT में आप उसको कन्वर्ट कर लो। अब ये टोकन आपका कोई सा हो सकता है, मैंने केवल एक फॉर एग्जांपल बताया है। तो आप ऐसा करने से पहले एक बार ये जरूर कंफर्म कर लें कि आपका जो टोकन है वो ट्रांसफरेबल है या नहीं है। पता चले आप यहां मान लीजिए शिबा इनु ले लिया आपने और वो शिबा इनु ट्रांसफरेबल है ही नहीं, यानी आप यहां से कॉइन DCX से और binance में ले जा नहीं सकते, तो उसका फायदा क्या। इसलिए पहले ये चीज जरूर कंफर्म कर लें। जो भी एक्सचेंज आपको इस तरह की फैसिलिटी देता है आप इस तरीके से कर सकते हैं, ये सेफ एंड सुरक्षित है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, यहाँ P2P वाला कोई भी लफड़ा नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप वहां पर USDT अपना कर सकते हैं कन्वर्ट। और तो फिर दूसरा रास्ता P2P का है, तो जैसा आपको ठीक लगे आप ऐसा कर सकते हैं। दूसरा अब अगला है hotbit, कि सर hotbit पे तो हमारा ट्रांसफर क्या कहते हैं वो सॉरी विड्रॉ हो नहीं रहा। अब विड्रॉ तो देखिए मेरे भाई करके फायदा भी क्या है, क्योंकि उसमें फीस उन्होंने इतनी ज्यादा लगा दी है कि मान लीजिए हमारा 2-4 डॉलर है भी तो उससे ज्यादा तो उनकी फीस है, तो उसका फायदा क्या हुआ। तो मैंने कहा ना आपका वहां पर अकाउंट में USDT होना चाहिए। अब मान लीजिए हमारा तो है ही 10 USDT total वहां पे फंड, और वहां फीस बन रही है 20-20 डॉलर USDT की, 50-50 USDT की, तो हम 20 USDT का क्या विड्रॉ करें फिर, क्योंकि वो तो फिर बेहतर है कि वहां छोड़ दो, क्योंकि वहां और USDT लेके जाओ तब वो सब आपका विड्रॉ होगा। क्यों? क्योंकि वो आपका वहां सेल भी नहीं हो सकता। अगर आप ये कहो कि मैं वहां पर सेल कर देता हूं तो वहां पर आप बायर नहीं है तो आप सेल नहीं कर सकते। एक ही चारा है कि आप यहां तो उसको विड्रॉ कीजिए, और वो भी अगर USDT नहीं है तो पहले USDT जमा कीजिए। तो भाई ये बहुत ही बड़ा एक लफड़ा ही कर दिया इन्होंने कि इन्होंने एक तो टाइम से बताया नहीं, जो कि सेल कर लेते तो सेल भी नहीं होगा, दूसरा फीस बहुत ज़्यादा लगा दिया। कुल मिला के वो ये है कि चोर, कि उनको विड्रॉ करने ही नहीं देना है, कि इतनी ज़्यादा फीस होगी तो ऑटोमेटिकली लोग करेंगे नहीं, छोड़ ही देंगे। मेरे भी बहुत छोटे छोटे थे, मैं आपको बहुत क्लियर कट बोलूँ, यूज मैं भी करता था और कई बार मैंने आपको पीछे स्क्रीनशॉट भी दिए, तो मैंने लगभग छोड़ दिया क्योंकि मैंने hotbit को कभी भी इसलिए यूज नहीं किया कि मैं यहाँ कोई बहुत मोटा अमाउंट रखूंगा। मैंने वो बहुत ही अर्ली स्टेज वाले छोटे छोटे से जो कॉइन आते हैं ना, जिनमें वही 2-4 डॉलर 2-4 डॉलर इस तरीके से लगाए थे, तो वो मैंने लगाए, लेकिन उनके वैसे ही वैल्यू बहुत कम हो गई। आजकल जो आपने सीन देखा, वैल्यू जितनी कम हो गई, अब उनका मैं और USDT जमा करके और उनको विड्रॉ करूं तो मैंने भी लगभग छोड़ ही दिया है, मैंने भी अब उसमें ज़्यादा हाथ पैर मारने नहीं है। तो आप देख लीजिए जैसा आपको ठीक लगे।
BONE, मैंने आपको BONE की दोपहर में अपडेट दी जो चल रहा है, लेकिन सब दोपहर से लेके अभी तक कोई ज़्यादा BONE में ऊपर नीचे प्राइस नहीं हुआ। BONE अभी भी जो है 0.96 डॉलर पर अटका हुआ है, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है। तो देखिए मैं आपको इस तरह यहाँ पर यह कहना चाहूँगा, आप और 2-3-4 घंटे देख लीजिए, अगर आपको लगता है कि ये थोड़ा बहुत और अप एंड डाउन होता है तो ठीक है, नहीं तो आप यहाँ देखिए जो मेरा एक सजेशन है, my opinion है, आप इसको सीरियसली ना लें। अगर आपको लगता है तो आप ऐसा कर सकते हैं। देखिए मार्केट है, कहीं भी जा सकता है, क्योंकि मार्केट यहाँ पर साइड में मूवमेंट में है। अभी BTC आपका देखिए 30,600 पर ही है, सुबह से यही अटका हुआ है, वो भी ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं हुआ है। तो यहाँ मैं आपसे वही कहना चाहूँगा, देखिए BONE में मैंने आपसे कहा कि ऐसा कोई बहुत अपडेट जेन्युइन वाला नहीं था जिससे प्राइस यहाँ तक गया है, ये केवल चढ़ाया गया है। तो यहाँ प्रॉफिट आप चाहो तो 40-50% आप ले सकते हो, और 2-4 घंटे देख लो, अगर आपको ठीक लगता है तो आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है। अब लेते हैं हम आगे BCH यानी कि BITCOIN CASH, क्या बाइंग बनती है? बिल्कुल नहीं साहब, अभी तो बाइंग नहीं बनती, क्योंकि आप ये मान लीजिए एक हफ्ते में ये लगभग लगभग 80-85% ऊपर चला गया है। जो प्राइस आपका 106 डॉलर के आसपास चल रहा था वो आज की डेट में 194 डॉलर है। तो भाई साहब बाइंग कहां बनती है? आपने ये मान लीजिए एक हफ्ते पहले ही जो एक अच्छा मौका था बाइंग का, बहुत अच्छा मौका था, तब निकाल दिया है। तो मेरे भाई अभी तो मैं आपको ये सजेस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा कि आप BITCOIN CASH को यानी कि BCH को आप बाय करें। अभी आप थोड़ा सा होल्ड कीजिए। अगर आप देखिए मरे से मरे अगर आपको DCA भी करना है तो इसको कम से कम अभी 10-15 डॉलर नीचे आने दीजिए। देखिए मैं यही मानता हूं कि शायद 106 डॉलर पे तो शायद थोड़ा सा मुश्किल है अब इसके लिए आना, जो 106, 105, 107 डॉलर के आसपास एक हफ्ते पहले की बात है, ज़्यादा पुरानी बात भी नहीं है। तो वहां तक अभी आना थोड़ा सा जो मार्केट की कंडीशन है उस हिसाब से थोड़ा सा भी मुश्किल लगता है। अगर BTC गिरा, BTC में अगर अच्छा डाउनफॉल आया तो मे बी, वो भी बहुत कम चांस है, अगर ऐसा हुआ तभी, अगर नहीं हुआ तो देखिए फिर मैं आपसे ये कहूंगा कि अभी आप थोड़ा सा रुकें, इसको जो है कम से कम 10-15 डॉलर तो और नीचे आने दें, यानी कि कम से कम ये 180 175 डॉलर के अगर आसपास आए तब आप DCA करना शुरू कर सकते हैं। लेकिन इस रेट पर भाई साहब बिल्कुल नहीं, खरीदने के लिए तो कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि यहाँ खामखा तो पैसा फंसाने वाली बात है, क्योंकि अभी बहुत ऊपर चला गया और ज़्यादा पुरानी बातें हो जाती तो भी था, एकदम रिसेंटली की बात है। Crypto GPT क्या हो सकता है? देखो साहब अगर GPT रहेगा, आप समझ ही सकते हैं, अगर GPT रहेगा तो crypto GPT में भी ये पंप डंप थोड़े बहुत चलते रहेंगे। इसमें भी अभी फिलहाल बाइंग नहीं बनती, क्योंकि किसी ने रुपए में पूछा था इसे, तो मैं इसको रुपए में ही बताता हूं। अभी ये जो है 1 रुपये 20 पैसे पे चल रहा है लगभग, थोड़ा बहुत अप्रॉक्स मान लीजिए, ठीक है। और ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, जरा सी यानी कि ये करीब करीब 70 और 75 पैसे के आसपास तक भी अभी रिसेंटली गया है, ज़्यादा दिन नहीं हुए, लगभग मुझे लगता है कि शायद एक हफ्ते के आसपास या हफ्ते 10 दिन की ही बात हुई है, तो 70-75 पैसे पर भी गया था। तो जिन्होंने अगर वहाँ थोड़ा बहुत एंट्री ली होगी तो मे भी हो सकता है यहाँ तक उनको एक अच्छा प्रॉफिट तो हो गया अगर एक अच्छे अमाउंट से ली है तो। लेकिन यहाँ पर अभी एंट्री नहीं बनती क्योंकि अब तो जो मार्केट जिस हिसाब से चढ़ा है इनमें भी थोड़ा बहुत जो पंप आना था आ गया है। अब अगर यहाँ से BTC अगर मान लीजिए 5% भी गिरा तो इनमें कम से कम 20-30% का मान के चलें गिरावट आएगी। अगर BTC 5-7% भी गिरा तो ये तो 20-30% जाने हैं नीचे। तो जब आपने वो मौका निकाल दिया तो यहाँ थोड़ा सा और होल्ड कर लीजिए, थोड़ा सा रुक जाइए। जिनको बाइंग करनी है, जिन्होंने खरीद रखा है तो भाई वो होल्ड कर लीजिए। बाकी अभी बाइंग देखिए नहीं बनती, बाइंग तो बहुत से मौके निकल गए हैं क्योंकि हम हमेशा डिप का वेट करते रहते हैं। और देखिए भाई साहब डिप कभी नहीं आता, ना हाई किसी को पता है ना डिप किसी को पता है कि कब आएगा। बेहतर वही है आपके पास जो एक्स्ट्रा मनी है, जो आप चाहते हैं कि भाई मुझे बहुत जल्दी इसकी ज़रूरत भी नहीं है, तो आप उसके जरिए अपना SIP या DCA जैसे भी आप ठीक समझें वो थोड़ा थोड़ा अमाउंट में आप कर सकते हैं। मैं कहता हूं अगर आपको 500 ही रुपये इन्वेस्ट करना है ऐसे टोकन्स में तो देखिए ज़्यादा इन्वेस्ट करने की जरूरत ही नहीं है। आप 100-100 रुपये करके इन्वेस्ट करते रहिए तो आपको ज़्यादा महसूस भी नहीं होगा, और स्टेप बाय स्टेप कीजिए तो वहाँ ज़्यादा आपको प्रॉब्लम भी महसूस ऐसी कुछ होगी नहीं। तो यहाँ देखिए अभी आपके यही कुछ सवाल थे जो जेन्युइन अभी चल रहे हैं, जो कमेंट सेक्शन में भी थे, मैं Telegram पे भी देख रहा था, तो मैं चलो आप सबकी एक तरह से प्रॉब्लम्स जो है सॉल्व हो जाएगी। तो बताइएगा वीडियो कैसा लगा। बाकी फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। नमस्कार।